मेरे स्रमिक साथियों, देश आपकी भावनाओं को भी समझता है और आपकी जरुरतों को भी समझता है। आज खगडिया से शुरू हो रहा ये गरीब कल्यार रोजगार अभ्यान इसी भावना, इसी जरुरत को पूरा करने का एक बहुत बड़ा माध्यम है। बिहार, उत्रप्रदेश, जारखन, ओडिसा, मद्दप्रदेश और राजस्तान, इन छे राज्यों के 116 जिलों में ये अभ्यान पूरे जोर सोर से चलाया जाएगा। गर के पास ही काम दिया जाए। अभी तक आप अपने हुनर और महनत से शेहरों को आगे बढ़ा रहे थे, शेहरों को चमका रहे थे, शेहरों का भला कर रहे थे। अब अपने गाउं को, अपने इलाके को आगे बढ़ाएंगे। और साथियों, आप ये जानकर हरान रहे जाएंगे, कि मुझे इस कारकम की प्रेणा कहां से मिली। मैं आपको ये सिक्रेट बता देता हूँ, मुझे इस कारकम की प्रेणा कुछ सरमिक साथियों से ही मिली, कामगार भाईयों से ही मिली है। साथियों मैंने मीडिया में इस लॉकडाउन के दर्म्यान एक खबर देखी थी, ये खबर उत्तर प्रदेश के उन्नाव से थी, तो ये जो शहर से सरमिक बापिस आये थे, उनको महा रखा था, उस समय ज़्यादा तर दक्षिन भारत से जो सरमिक थे, वो आये थे, हैधराबाद से आये हुए थे, और इन सरमिकों को रंगाई, पुताई और पी ओपी के काम में वो उनकी मस्टरी थी, अब वो में थे, और वो अपने गाउं के लिए कुछ करना चाहते थे, तो उन्होंने सोचा कि ऐसे पड़े रहेंगे, दो टाइम खाते रहेंगे, उसके बगाई, हम जो जानते हैं, उस हमारे हुनर का उप्योग करिये, और देखिये, उन्होंने उस सरकारी स्कूल में, कॉरंटाइ सेंटर में रहते हुए, इन हमारे स्रमीक भाई बहनों ने अपने हुनर से उस कूल का ही काया कल्प कर दिया, लोकडाउन के समय उसकी रंगाई पोताई करके बढ़िया बना दिया, मेरे स्रमीक भाई बहनों के इस काम को जब मैंने जाना, उनकी देशभक्ती को, उनके कुछ करने वाले लोग हैं, और उसी मैसे इस योजना का जन्म हुआ है, आप सोचिये, कितना टैलेंट इन दिनों वापस अपने गाउन लोटा है, देश के हर शहर को गती और प्रगती देने वाला, श्रम, हुनर, जब खगडिया जैसे ग्रामिन इलाकों में लगेगा, तो इस से बिहार के विकास को भी कितनी नई उर्जा मिलेगी, नई गती मिलेगी.